मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने बुधवार को चंडीगढ़ में सतत विकास को लेकर आयोजित अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें 16 विभागों के मुख्य बिंदुओं पर फोकस किया गया। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि नीति आयोग के निर्देशानुसार सभी विभाग रैंकिंग में सुधार करने के लिए पैरामीटर अनुसार कार्य करें ताकि सतत विकास लक्ष्य हरियाणा 2030 को हासिल कर सकें और समावेशी हरियाणा 2047 के लक्ष्य की ओर बढ़ा जा सके। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल ने बुधवार को चंडीगढ़ में गन्ना नियंत्रण बोर्ड की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। बैठक में सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव सुमिता मिश्रा भी मौजूद रहे। वहीं कृषि मंत्री ने कहा कि शाहबाद शुगर मिल में 60 किलोपीडी क्षमता का एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जा चुका है और पानीपत शुगर मिल में 90 केएलपीडी क्षमता का एथेनॉल प्लांट शीघ्र ही लगाया जाएगा। इसके अतिरिक्त रोहतक, करनाल, सोनीपत, जिंद, कैथल, महम, गोहना व पलवल शुगर मिलों में एथेनॉल प्लांट लगाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। खबर चंडीगढ़ से है, जहां हरियाणा के विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञान चंद गुप्ता ने विधानसभा समितियों की कार्रवाई की समीक्षा के लिए बुधवार को एक महत्वपूर्ण बैठक की। बैठक में समिति अध्यक्षों से इस वर्ष अब हुए कार्य का ब्यौरा पूछा गया। वहीं इस दौरान हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा कि कमेटियां लघु सदन है, इसलिए इनकी बैठकों को गंभीरता से लेना चाहिए। हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने सर्वश्रेष्ठ ग्राम पुरस्कार योजना के तहत गांव बरवाला की दसवीं की तीन मेधावी छात्राओं को डेढ़ लाख रुपए की इनाम की राशि देकर सम्मानित किया। बता दें कि गांव बरवाला को 5000 या इससे अधिक जनसंख्या वाले गांव में उच्चतम लिंगानुपात के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार योजना के लिए चुना गया। राज्य सरकार ने बेटियों की शिक्षा और सुरक्षा के लिए कई अहम कदम उठाए हैं। बता दें कि पंचकुला का लिंगानुपात 934 है, जो कि प्रदेश के औसत लिंगानुपात से अधिक है।
यदि किसी भी प्रकार का कोई दोष होता है तो उसके।
आवास डेथ सर्टिफिकेट बनने वास्ते कि किसी डॉक्टर से उठा के लाओ कि क्यों डेथ हुई।